गुद्ध गुद्ध सर्च है ना आज को सकते हैं ना इसमें हमारा पानी को करने के लिए जो सिस्टम को उसको ही यह सिस्टम करते हैं इसमें हमारा क्या है सोर्स किया है सोर्स हमारा local source हो सकता है local source में जैसे हमारा open वेल deep well hand pump और हमारा dam reverse यह हमारा source हो सकता है source में हम क्या करते हैं इंटेक बेल का construction करते हैं और वहां से पानी उठाते हैं रोव वाटर राइजिंग में की थे थुरू हम वाटर treatment तो ही सटोरेज किया जाता है वहां से पांपिंग करके हम पारों ना होताधा है हम पंपिंग के दूुरूप hindsight सब्सक्राइब और C7 G01 जो हमारा यह सब्सक्राइब करने तो अर सार जो सब्सक्राइब करते हैं तो यहांतो तो उसी चीज़ को दिखा रहा है नेस्ट सोर्सेस अब सोर्सेस क्या है ओपन बेल ट्यूब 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 बेल हैंड पांप पॉंड डैम एक्स्टरनल पाइप सप्लाय रेन वाटर हर्वेस्टिंग सिस्टम स्टैंक यह सब हमारा सोर्स हो गया अब हमारा विलेश बलता है ओए इसके बाड़े में इसके बाड़े में डिस्कसन कर लेंगे समयोता में होसे आंगस। ट्रीवाइटी होते जाता है अब मेंलाइन आ हमारा जो एक डिजेन होता एक फर्स्ट पॉइंट से लाश्ट कोई तक हमारा जाता है और अगल बगल के जितना ऐर्या को हम पानी सप्लाई करते हो ठूरू अब रांच पाइप के ठूरू हम करते हैं और सब्सक्राइब लगा देते हैं जहां पर शह पानी ले सकते हैं यस्टेण पोस्ट के हम निर्मान हर दो मतब हम हठ होनेक्शन तो देते हैं उसके अलाबा भी हम को इस्टेंट पोस्ट बनाना होता है वहाँ पर निवास कर रहा है वहाँ पर एक टेप कनेक्शन देना होता है दूसरा कंडिसन देखा जाता है पानी को सप्लाइग कर सकते हैं यह हमारा जो नेक्स्ट है यह हमारा सो कर रहा है ले आउट यहां सोर्स से हम पानी उठाए प्रैमरी स्टोरीज में पानी इस्टोर हुआ उसके बाद ट्रेटमेंट के लिए जाता है ट्रेटमेंट होने के बाद पानी इस्टोर हो जाता है जो जाते हैं वहां से हमारा जो पानी थुरों अउटलेट में लाइन ब्रांच लाइन सब में लाइन जीतना भी हाउस होल्ट वह उसको कवर करता है वह पानी दिया जाते है अगर एस टेट पॉस्ट जहां भी आपको इस्टा पोस्ट देने का जरूरत है वहाँ पर हम यह सब हमारा सर्फिस वाटर के अंतरगत आ जाता है सर्फिस वाटर करते हैं और यहां से पानी हम सप्लाइ करते हैं यहां लेवल से हमको पानी लेना है उसके लिए उसके निकल कि हम वाइड पाणी सप्लाइ करते हैं और यह लेस नमर्स आफ यूजर्स को हम पानी कर सकते हैं लगवक 60 मिटर डेफ्ट तक इसका वेर सेफ ग्राउंड वाटर इस एबलेबल अप्टू 60 मिटर डेफ्ट हैंड पॉप इस एडियर च्वारे क्लस्टर और हेविटेशन और और हमारे ग्राउंड लेबल पर पानी एबलेबल है तो हम यूज कर सकते हैं नेक्स्ट है लोकल सोग मतलब कलासिफिकेशन इसक पर लॉकल सोर्सस में अगा डिश्टेशन सोर्सेश जव पानी का सोर्स हमको लोकेशन पर नहीं यहां पर जबलेबल नहीं है आघो कि वाहां प्लेंट पानी करते हैं जो भी पानी या तरिटमेंट करते हैं जो भी पानी आ रोता है उसको हम हम कर्या निटेट के लिए हम बढ़ा देते सब्सक्राइब करना होता है उसके लिए हम पंप इंस्टोर करते हैं और इसके लिए एक सेपरेट हमारा इलेक्टिकल और पैनल मोड्स का भी ज़रूरी पड़ता है ताकि 2400 गंड़ एलेक्टिसिटी के एफलेबिलिटी रहे ताकि हमारा जो पुरा वाटर सप्लाइब मेकेनिज्म है सही तरीका से वह चले तो यहां पर जो हमारा लिखा हुआ है सेम चीज़ है पांप इस यूज टू फेच वाटर प्रम सोर्स लाइक बॉर्ड बेल ओपेंवेल संब जहां पर भी है हमारा सोर्स है वहां से हमको पानी जो मिल है उसको सप्लाइब करना है कहां पर पाइपलेंग फ्रू के लिए अभी पंप हाउस एक तो हमारा होता है यह पंप हाउस जो हमारा पंपिंग सिस्टम है वह हमारा वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के पास होता है यहां पर भी हम एक पंपिंग सिस्टम इंस्टोर करते हैं और सेकेंड यह वाटर सप्लाइज सिस्टम में एक और होता करता है कि जब हम water treatment plant से पानी आता है तो हमारा एक सीड़वर का construction ये सदार के नियरवाए हम construct करते हैं जहां पानी आके इस्टोर होग होता है जो कि हमारा detention time को maintain करता है और उसके बगल में भी एक हम हम इस्टोर करते हैं जो कि सेक्शन करना पड़ता है तो अब कार गां को यहां को नहीं हो पाइप सिस्ट्म को एरेंज करना पूरता है अभी राइजिंग में क्या है दो डेलेवरी लाइन केरिंग वाटर फ्रम प्रम्प टू स्टोरी स्टेक कि ऐलेवेटेड और ग्राउंड इच कोल्ड राईजिंग में और डाईजिंग में का ठेक है यह डिपनीशन है और दूसरा यह भी है कि जो हमारा इंटेक विल से हमारा वाट टे प्लांट तक जो आता है उसको हम रहो वाटर टैट्मिन प्लांट जो हमारा यह साथ से लिए हम उसको हम कलिए लाइन बीचाते हैं पानी का उसको हम के लिए वाटर राइजिंग कहते हैं सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं जो की जो हमारा लेवल होता है जहां पर हमको पानी सप्लाइब करता है उससे हाइट पे हम एक यह सार करते हैं पानी का प्रेसर होता है वो थ्रूआउट मेंटेन हो सके ग्रांड लेवल और 15 लेवल स्टोरेज टैंक के तब लेवली जेनरली नोट मौर देन त्री मिटर रीजे जैनल नहीं होता है लेकिन जैसे हम जाए सार होता है और सेमें क्लिए वार्ट रेजरबाई शीड़बवाड भी होता है इस में क्या करते हैं का इस्ते क्संट में 50% यह होता है वो हमारा दो सब्सक्राइब में इस क सब्सक्राइब कर देते हैं यह अच्छा एक और पॉइंट है यहां पर लिखा है यह सारी हाइट मोर दें 15 मीटर मोर दें 15 मीटर लेकिन यह जरूरी नहीं यह 15 मीटर है इसका अगर हम डिजैन पार्ट में जाएंगे तो इसमें हमको यह भी देखना पड़ेगा कि नियर वाइब जो भी एरिया जहां पर हमको पानी का सप्लाई करना है वो लेवल किया है पहला दूसरा घर का हाइट कितना है वह टोरेज जडो है स्टैक्ट करते हैं घ餐 करते हैं ऑड!! सब्सकें हमको इसे कम अमसे कम माग व..! से हम पानी नहीं कर रहे हैं उस जो rare case chances होता है उस case में भी हमको पानी supply करना होते है तो उसके लिए हम क्या करेंगे उसके लिए हम समको construct करेंगे सम करते हैं यह एक गुना या दो गुना capacity का हो सकता है कि यहां पर 2-5 दिन तक का पानी मर्जेंसि के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। हिसके लिए हमको समका कंश्टक्शन करना पड़ता है stylishata 과र वाटर डिस्टिवीशन क्या है हम को चाहे रोरल एरिया हो चाहे अरभन एरिया हो वहां पर हमको पानी को distribution करना है पानी को distribution करते हैं वो throughout piping system होता है और जो हमारा नीड़ेट जो फ्रेशर होता है फ्लो रेट होता है उसको maintain करके हमको पानी को supply करने के लिए यूज करते हैं वो required flow rate with needed pressure in the piping system हमको जो पानी को distribute करना है प्रोम ये साथ टू हाउस होल्ड यह water distribution system क्या होता है यह हमारा पहला होता है gravity feed distribution system gravity feed distribution system में क्या होता है हम हमारा जो source of water है वह हाइट पॉइंट पे होगा और जो supply village होगा वह हमारा lower area में होगा तो इस steps का area में हम gravity feed distribution system हम यूज करते हैं नेश्ट होता है pumping system जब हमारा water source हमारा lower area में हो है और supply जो हमको जो एरिया में करना होगा है तो उस case में हमको pumping system हमको यूज करना पड़ता है dual combination sometimes क्या होता है undulated area है हिली area है यह ओपन लेंड है तो उसके उस जगा पर हमको dual combination system हमको यूज करना पड़ता है जहां जहां हमको pumping का जरूरी पड़ेगा required pressure maintain करने के लिए वहां पर हम pumping का system का यूज